हेलो फ्रेंड, नमस्ते। तो आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग ठीक होंगे। तो चलिए हमारे किचन में देखिए आज मैं क्या बना रही हूँ। तो मैंने धनिया डाल दी, इसके अंदर सौंफ, अजवाइन, थोड़ी सी जीरा, उसके बाद में चार से पाँच काली मिर्च डाल के इसे अच्छी तरह से भूनूँगी, क्योंकि आज मैं बनाने वाली हूँ भरुआ। तो मैं बताऊँगी किस चीज़ का भरुआ बना रही हूँ। पहले सारा मसाला तैयार कर लेती हूँ, उसके बाद आप सबको दिखाती हूँ। तो आप सब बताइए कि आप लोग मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, जहाँ कहीं से देख रहे हैं, पहले मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर अच्छा लग रहा है तो, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। देख लीजिए मैं इसके अंदर अब जो डाली हूँ वो है पीला सरसों। तो पीला सरसों मैं इसलिए डाली हूँ कि इसमें अच्छा स्वाद आता है। भुनना हुआ सरसों डाल के बहुत बढ़िया बनता है। कोई भी भरुआ आप बनाइए तो इसमें बहुत अच्छा लगने लगता है। ये बहुत से लोग राई डालते हैं, लेकिन मैं पीला सरसों डाली हूँ, इससे बहुत अच्छा लगेगा खाने में। तो मैं इसे कम गैस करके मतलब धीमे आँच पे भून रही हूँ। ये गैस कमी जलता है तो इसे भून रही हूँ, क्योंकि अच्छी तरह से ये भुन जाएगा। जलाना नहीं है, बस केवल भुनना है। इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए, क्योंकि इसमें अजवाइन, जीरा, सौंफ और कलौंजी नहीं था मेरे घर पे, तो मैंने नहीं डाला। अगर होता तो वो भी डालती, अगर है तो डाल सकते हैं आप लोग। और देख सकते हैं कि इसे हल्का भुनी हूँ, उसके बाद में मैं इसे निकाल ले रही हूँ। भुनना चाहिए, जलाना नहीं है कि खाने में स्वाद अलग अजीब सा आए जला हुआ। तो देख सकते हैं मैं सारा निकाल ली, सरसों का दाना भी इसमें डाल के भून ली हूँ। मतलब जो भी मसाले थे, काली मिर्च भी भुनी हूँ। देख सकते हैं इसका कलर ऐसे ही है, हल्का सा चेंज हुआ है। तो अब मैं दिखाती हूँ कि आगे मैं क्या क्या डालूँगी, क्या क्या बनाऊँगी। सबसे पहले मैं लहसुन है जो लहसुन पाँच से सात लहसुन उसे फोड़ के उसे भी भून ली हूँ, क्योंकि भुनने से लहसुन का छिलका आराम से निकल भी जाएगा और अच्छा लगेगा मसाले में जब इसके साथ बनाऊँगी। एक बड़े साइज़ का प्याज है और ये है खटाई, मतलब बहुत से लोग इसे आम का अमचूर बोलते हैं, खटाई बोलते हैं, हमारे यहाँ खटाई कहा जाता है ये आमकल्ली, तो हम वही ले रखे हैं। उसके बाद लहसुन भून ली थी फोड़ के ऐसे ही, और बड़ा साइज़ का प्याज है। और देख सकते हैं छोटे वाला धनिया, मतलब देसी धनिया है, हरी मिर्च है सब। और उसके बाद में सारा मसाला मैंने मिक्सी में डाल के अच्छे से पीस ली। उसके बाद देख सकते हैं आप लोग स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। तो मैं इसलिए ऐसे बना रही हूँ कि ऐसे बनाना भी एक मतलब एक अच्छा लगता है, खाने वालों को भी खाने में भी अच्छा लगता है। दाल चावल से नहीं तो रोटी पराठे से, आप जैसे खाते हैं उस तरह से खाइए, बहुत स्वादिष्ट रहता है। लंच में भी लेके जा सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चे भी खा लेते हैं, इसमें कोई वो नहीं है। तो देख सकते हैं नमक डालने के बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाली हूँ, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मतलब मैंने कुटी हुई लाल मिर्च है दो बार डाली हूँ। हल्का सा इसमें एक मसाला है गरम मसाला जो वो डाली हूँ, और दोबारा से फिर मैं साबुत वो डाल दी सौंफ इसके मतलब मसाले में, क्योंकि अच्छा लगेगा जब मुँह में जाता है तो बढ़िया लगता है। तो देख सकते हैं आप लोग थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ, क्योंकि हींग मैं इसलिए इन सब चीज़ों में डालती हूँ कि बैंगन है, करेला है, तोरी है, भरुआ में कुछ भी हो तो उसमें खाने में सब एडजस्ट करता है, बढ़िया से हो जाता है खाने में, तो अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं मैं कच्चा सरसों का तेल डाल रही हूँ, गरम करके नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि ये घर का तेल है सरसों का, तो इसे ऐसे ही डाल रही हूँ, इससे और अच्छा स्वाद आ जाएगा, बढ़िया लगेगा।
तो मैं सारी मसाले को अच्छे से मिलाऊँगी पहले, उसके बाद दिखाती हूँ कि मैं किस चीज़ का आज भरुआ बनाऊँगी। क्योंकि ऐसे मिला लूँ सरसों से मतलब सरसों के तेल से तो बढ़िया से मिल भी जाएगा। इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं डालना, चाहे आप किसी भी चीज़ का भरुआ बना रहे हो, जैसे मैंने बताया करेला, भिंडी, परवल, बहुत सी चीज़ें की भरुआ बनती है। तो ऐसे में किसी भी चीज़ का मतलब भरुआ बनाएँ, मसाले में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अगर पानी है तो आपका भरुआ ख़राब भी हो सकता है और ज़्यादा दिन तक चलेगा भी नहीं और खाने में भी वो स्वाद नहीं आता। और जो हम इस तेल में डाल के बना रहे हैं, इसे हम दो से चार दिन, पाँच दिन फ्रिज के अंदर रख सकते हैं। वैसे भी अब मौसम सही हो गया तो हम किचन में भी रख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। इसमें ऐसा कोई चीज़ नहीं पड़ा है जो जल्दी से ख़राब हो जाए। तो आप लोग देख सकते हैं मसाला बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब मैं आप सबको दिखाऊँगी कि मैं किस चीज़ का भरुआ बनाने जा रही हूँ। तो आप लोगों को अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए। अगर मेरे चैनल पे पहले से हैं तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कहाँ से देख रहे हैं। तो देख सकते हैं बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश बैंगन लाई हूँ मैं, बिल्कुल हरी है इसकी डंठल, देख सकते हैं आप लोग। हरे का मतलब यही पहचान होता है ताज़े का। अगर इसके पीछे का डंठल जो है बिल्कुल हरा है, ताज़ा है, तो समझ लीजिए ताज़ा बैंगन है। तो मैं इसी का भरुआ बनाऊँगी। और मैंने आधा किलो ली थी, ज़्यादा नहीं। मैं सोची पहले इतना लेके बनाती हूँ, सबको अच्छा लगेगा तो फिर लेके बना लूँगी, और नहीं तो किसी और चीज़ का बना दूँगी, जैसे कि परवल का भी बनता है भरुआ, भिंडी का, तो इसलिए मैं इतना ही बनाऊँगी। तो देख सकते हैं आप लोग, बिल्कुल कच्चा बैंगन लाई थी मैं, जिसमें बीज ना हो और पता चल जाता है जब हम ख़रीदते हैं तो हमारे हाथ में जो बैंगन हल्का लगे और बिल्कुल बढ़िया लगे, मुलायम सा ताज़ा, तो पता चल जाता है कि इसके अंदर बीज नहीं है। वैसे तो बीज वाला आजकल आ ही नहीं रहा है बैंगन, चाहे भरता के लिए लीजिए या भरने के लिए लीजिए। तो देख सकते हैं आप लोग जितना बैंगन है मैं चीर के सारा अच्छे से देख रही हूँ, कहीं कीड़े उड़े ना हो। इसे पहले साफ से धुल ली थी, उसके बाद पोंछ के फिर चीर रही हूँ ताकि दोबारा ना धुलना पड़े। दोबारा अब जब धुलूँ धुलती मैं तो इसके अंदर पानी जा सकता था, इसलिए जब सीधा बैंगन था तभी धुल ली थी। कोई बैंगन ख़राब नहीं है, किसी में कीड़े पीड़े कुछ नहीं निकले और सारा बैंगन साफ़ निकला है, बिल्कुल एकदम ताज़ा फ्रेश है। अब मैं इसे भरूँगी और दिखाती हूँ कैसे भरा जाता है। तो आप लोग इसी तरह अपना प्यार सपोर्ट देते रहना ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियो, अच्छी अच्छी रेसिपी आप सब तक शेयर कर सकूँ, आप सबको दिखा सकूँ, बता सकूँ। जो भी वीडियो मेरे पास रहे सबसे पहले मैं आप सबके पास पहुँचा सकूँ, क्योंकि आप लोग अगर इसी तरह से प्यार सपोर्ट देते रहेंगे तो समझ सकते हैं आप लोग मेरे अंदर कितनी हिम्मत आती है और कितनी हिम्मत आएगी। तो आप लोग इसी तरह से मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए और बताइए कि आप लोग मेरे साथ हैं, मेरे सपोर्ट में हैं, मुझसे कितना प्यार करते हैं। तो देख सकते हैं आप सब कि मैंने इसी तरह से सारा बैंगन भरना है मुझे और मैं इसे ही भर रही हूँ। देख सकते हैं आप लोग जितना इसके अंदर जा सके, मतलब बैंगन के अंदर मसाला उतना ही भरिएगा, ज़्यादा नहीं। तो फिर देख सकते हैं आप लोग कि गिरे ना, और गिरेगा बिल्कुल भी नहीं, इतने अच्छे से मैं भर रही हूँ, इसलिए मैंने सरसों का तेल डाला था इस मसाले में।
कि अच्छे से थोड़ा गीला सा हो जाएगा और आराम से भरा जाएगा और बहुत बढ़िया लगता है। आप रोटी पराठा जैसे मैंने बताया किसी के भी साथ खा सकते हैं, कहीं भी लेके जा सकते हैं सफ़र में, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। अगर आप इसे आपको बड़ा लग रहा है कि ज़्यादा हैवी हो जाएगा तो इसमें आप दो कर सकते हैं, बनाने के बाद काट सकते हैं और नहीं तो ऐसे ही रोटी के साथ मतलब रख लें टिफ़िन में, लंच में खा सकते हैं आप लोग। तो ऐसे ही बहुत बढ़िया लगता है। तो मैं ऐसे ही बनाती रहती हूँ। अब तो आ गई सर्दियाँ तो जो भी चीज़ें <laughs> ऐसी होती है वो बनाने का मन भी करता है, क्योंकि गर्मी में तो हम सोच समझ के ही खाते हैं, सर्दी में तो कुछ भी खाओ सब हजम हो जाता है। अच्छा लगता है खाना बनाना भी, क्योंकि किनारे चुपचाप खड़े होकर बनाती रहो। तो देख सकते हैं आप लोग कि मैं अच्छे से भर रही हूँ सारा, अच्छी तरह से मसाला भरना है भर भर के, ताकि अंदर तक मसाला भिन जाए और अच्छे से पक जाए। और इसे कढ़ाई के अंदर ही बनाना चाहिए, क्योंकि अगर हम कुकर में, भगोने में बहुत से लोग रख के उबाल देती हैं तो उससे क्या होता है कि ये हो तो जाता है, लेकिन बाद में इसमें फिर पानी मतलब निकलना शुरू हो जाता है, क्योंकि है तो ये बैंगन ही। तो इसीलिए इसे कढ़ाई के अंदर बनाइए ताकि अच्छी तरह से चारों तरफ से ये भुन जाए, बढ़िया से हो जाए, इसका पानी जो है वो जल जाए, ख़त्म हो जाए। खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। तो इसी तरह से अगर आप लोग अपना प्यार सपोर्ट देते रहेंगे तो समझ सकते हैं कि मैं हर दिन एक नई वीडियो, नई रेसिपी आप सबको दिखाऊंगी, बताऊंगी। और आप लोग मेरे चैनल कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट में। आप लोगों को अगर अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके बताइएगा। और इसी तरह से जो भी मैं बनाऊंगी, जो भी मेरे घर पे बनेगा, मैं वो सब वीडियो आप सब तक शेयर करूँगी, आप सबको बताऊँगी। तो जैसे कि जैसे इसका भरुआ बना है ऐसे ही करेले का भी भरुआ बनता है, लेकिन बच्चे नहीं खाते मेरे करेला, इसलिए नहीं लाती, क्योंकि बस एक अकेले के लिए क्या लाऊं, बच्चे पसंद ही नहीं करते करेला। तो इसीलिए उसे कम ही बनाती हूँ करेला। सब्ज़ी तो खा लेंगे, लेकिन मैं खा लेती हूँ, लेकिन बच्चे न तो सब्ज़ी खाएंगे नहीं भरुआ खाएंगे। और बैंगन का है तो बच्चे भी खा लेते हैं। तो देख सकते हैं आप लोग कितने अच्छे से भर दी, कितने अच्छे से भर गया और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। बनने पे दिखाती हूँ अभी कि मैं इसे कैसे बनाती हूँ। इतना मसाला बच गया तो मैं इसे ला के परवल, भिंडी जो भी मुझे अच्छा लगेगा, बच्चों को अच्छा लगेगा, पूछ के वो ला के भर के फिर बना लूँगी। तो देख सकते हैं वही कढ़ाई जिसमें मैंने सारा मसाला भुना लोहे की है, तो इसी में मैं बनाऊंगी, क्योंकि लोहे का कढ़ाई भारी भी होता है और बनाने में भी अच्छा रहता है, क्योंकि अच्छे से पकने पक जाता है अंदर तक और जलने उलने का डर भी नहीं रहता है। तो देख सकते हैं आप चाहे सरसों के तेल में बनाइए, रिफाइंड में बनाइए, जो आप लोग खाते हैं उस तेल में आप लोग इसे बना सकते हैं। मैं तो रिफाइंड में बना रही हूँ, क्योंकि देख सकते हैं आप लोग इसे चारों तरफ से घुमा दी, ज़्यादा बिल्कुल तेल में डुबोना नहीं है इसे। अगर हल्का कम तेल है तब भी अच्छे से हो जाता है, क्योंकि इसे हम चारों तरफ से बिछा देंगे, अच्छे से मतलब फिट कर देंगे, ना गिरेगा ना कुछ। और जो जिस तरफ से हो जाए उसी तरफ से हटा के दूसरे तरफ से पलट दीजिए, या जो हट हो जाए उसे निकाल सकते हैं आप लोग और दूसरा रख सकते हैं। मेरा बैंगन ज़्यादा नहीं था, आधा किलो ही था जैसे मैंने बताई 500 ग्राम, तो मैंने उतने में एक ही बार में आ गया। तो मैं इसे अच्छी तरह से रख के एक ही साथ कढ़ाई में आ गया, तो मैं इसे अच्छी तरह से रख के उसके बाद में ढक दूँगी, आराम से होता रहेगा। और इसे अब ढकना है किसी बराबर थाली या बर्तन से ढको, जो भाप बन के अच्छे से हो जाए।
ना निकले तो मैं उसे वही करूँगी। अब ये थाली तो काफ़ी बड़ी है, इससे कढ़ाई में आ ही नहीं रहा तो मैं छोटा कोई थाली लेके इसे ढकूँगी अच्छी तरह से और उसके बाद दिखाती हूँ कि कितने देर में ये baingan ka bharva बनके तैयार हो जाएगा। तो आप लोग इसी तरह से मेरे चैनल से बने रहिएगा। देख सकते हैं कि सारा बैंगन अच्छे से हो चुका है, कितना बढ़िया कलर आया है और कितने बढ़िया से पक चुका है। इसी तरह चैनल से बने रहिए। Bye bye.